नमस्कार दोस्तों, Study IQ Map सभी का स्वागत है, मेरा नाम है Dr. Mahi Paal Singh Raathod और आज इस वीडियो में मैं आपके साथ डिसकस करूँगा करनाटका राज्य के शिव मोगा में एक प्रपोस्ट मंकी पार्क के बारे में इस मंकी पार्क को बनानी की आवशकता क्यों पड़ी? मंकी मैन कॉंफ्लिक्ट के क्या आयाम है, क्या इस्चूज हैं, उनको डिसकस करेंगे इस मंकी पार्क का लोकल रेजिदेंट्स विरोध कर रहे हैं, पर्यावरन विद भी विरोध कर रहे हैं उसके पीछे क्या रीजन्स हैं, और फाइनली इस कॉंफ्लिक्ट को कैसे सॉल्व किया जा सकता है, क्या इसके सॉल्यूशन्स हैं, उन सभी को हम डिसकस करेंगे इस वीडियो में अगर आप मुझसे सोशल मीडिया पर जुणना चाते हैं, तो मुझे ट्विटर, इंस्टाग्राम या फेस्बुक पर इन आइडिस पर फॉलो कर सकते हैं, मेरे सभी लेक्चेस के अपडेट्स आपको यहाँ पराप्त हो जाएंगे, और पीडियेफ आप इस टेलिग्राम कवर किये गए हैं, UPSC का बहुत ही वास्प syllabus है, इसे हमने systematically कवर किया है, तो जाला जानकारी के लिए आप हमारी website विजिट कर सकते हैं, studyiq.com या फिर directly app डाउनलोड करके भी इस course को आप चेक कर सकते हैं, इस course पर 30 जून तक attractive EMI options भी available हैं, करनाटका राज्य में पिछले सा Translocate किया जाएगा, यनि बंदरों को वहाँ से पकड़ कर, इन special monkey park designated areas हैं, उनमें छोड़ दिया जाएगा, तो ये monkey park का proposal last year government ने okay कर दिया था, इसके लिए budget में भी प्रावधान किया गया था पैसों का, लेकिन जब ground level पर इसके survey शुरू है, तो जो local residents है, जहाँ पर ये park ब Western Guards ये दुनिया के सबसे biodiverse areas में से एक है, biodiversity hot spot है, और इनी Western Guards में, अगर हम देखेंगे जो शिवमोगा district है, पहले इसका नाम शिमोगा हुआ करता था, लेकिन अब इसको बदल कर शिवमोगा कर दिया गया है, जो इसका original पुराना नाम है, तो शिवमोगा district में जो Western Guards का area ह यहाँ पर एक नदी बहती है, जिसको हम कहते हैं शरावती नदी, और इसी शरावती नदी पर एक dam बना हुआ है, जिसका नाम है Linganamakki Dam, और इसके पीछे एक बहुत बड़ा reservoir बनता है, जो आपको यहाँ पर यह नजर आ रहा है, इस map में आप देखें कितना लंबा reservoir है यह इसको कहते हैं Linganamakki Reservoir, तो शरावती नदी एक comparatively छोटी नदी है, भारत की दूसरी नदियों से हम इसे compare करें, लगबाग 1500 km का इसका बहाव है, और यह जाकर यहाँ पर करनाटक से Arabian Sea में मिल जाती है, तो इसी शरावती नदी पर भारत का सबसे उंचा जरना, Jog Falls स्थित हैं यहाँ पर, लेकिन इस Jog Falls में भी पानी बहुत कम हो गया है, because of Linganamakki Reservoir, तो यहाँ पर पानी को रोक लिया जाता है, और इसी Linganamakki Reservoir के जो backwaters आप देखेंगे, यानि कि जो इसके dam के आखरी छोर है, यहाँ पर कुछ islands हैं, इनी islands में सरकार का यह proposal है, कि यह monkey park बना किया, कि आप आबादी शित्र के पास में मत बनाओ, तो अब government, करनाटक government यह propose कर रही है, कि यह जो निटूर नाम का गाउं है, इसके पास कुछ islands पर, जिन में आबादी नहीं रहती है, क्योंकि यह dam के पानी के अंदर के islands हैं, इन पर यह monkey park बनाया जाए, यह पूरा इलाक NTM wildlife sanctuary से कहा जाता है, तो यह पूरा सरकार का translocation plan है, आपको यहाँ पर एक तो district का नाम याद होना चाहिए, नदी का नाम याद होना चाहिए, और यह पता होना चाहिए, कि lion-tailed macaq यहाँ पर famous है, यह है lion-tailed macaq, I am sure आप सभी ने environment ecology में इसके बारे में पढ़ा होगा, क्य आप मुझे conservation status बता सकते हैं, इसका IUCN के according क्या status है, comments में बताइए जरा, और इसका नाम भी याद रखना scientific name है, macaqa silenus, तो यह कुछ important geographical markers हैं, जो इस area से संबन देते हैं, तो इन पर question पूछा जा सकता है, लेकिन ऐसा नहीं है कि केवल यह lion-tailed macaq species यहाँ पर देखने को म जो यहाँ पर पाये जाते हैं, बड़ यह वो बंदर हैं, जो mostly इनसानों के आबादी कि शेत्र के आसपास आ जाते हैं, अब सरकार यह monkey park बनाने का विचार क्यों कर रही है, तो देखिए western guards का जो area है करनाटक में, जैसे कहा जाता है मलनाड region, यहाँ पर dense forest region था, लेकिन फसल को यह चौपट कर जाते हैं, fruits खा जाते हैं, और अकेले करनाटक ने यह अंदाजा लगाया था, कि राज्य में 300 करोड का नुकसान पिछले साल बंदरों के कारण हुआ था, farmers को, 300 करोड only because of monkeys, इसमें दूसरे जानवर चुहे वगेरा शामिल नहीं थे, और उसके के लिए चिंता का विशह है, और इसलिए कई सालों से farmers delegation लेकर जा रहे थे, केंदर सरकार, राज्य सरकार के पास, और उने कह रहे थे, कुछ तो कीजिए, बंदरों का जो यह मैनस है, यह बंदरों की समस्या है, इसको solve कीजिए, do something about it, तो सरकार ने क्या निर्डे लिया, कि एक monkey park बना देते हैं, सारे बंदरों को पकड़ कर उसमें डाल देंगे, करनाटक सरकार यहाँ पर उधारन दे रही है, हिमाचल प्रदेश का, कि हिमाचल प्रदेश में भी बंदरों की बहुत समस्या है, in fact उत्तर भारत के जितने भी hill stations हैं, सभी में यह समस्या है, तो हिमा production rate है, वो थोड़ी सी कम हो जाती है, 2019 में हिमाचल प्रदेश के मंत्री ने जानकारी दी थी, कि डेड़ लाग से भी जादा बंदरों को इन्हों ने स्ट्राइज किया दा, सरकार ने, लेकिन हिमाचल प्रदेश के इस plan की success पर कोई एक मत राय नहीं है, मैंने अपने research में य रहने वाले हैं, तो comment section में मुझे बताइएगा कि local city क्या है महाँ पर, आप लोग जादा अफगत होंगे, क्योंकि इस तरह की news जो है, वो national media में बहुत जादा filter होकर आती है, तो हमें बहुत जादा idea नहीं रहता है, इंटरनेट पर भी इसके बारे में जादा search नहीं किया जादा सकता, तो I request हिमाचल वाले जरा बताएं मुझे कि आप लोगों को ground level पर क्या नजर आता है, बंदरों की समस्या पिछले 10 साल में कम हुई या नहीं, फिर से आता हूँ करनाटका पर, तो करनाटका में जो ये monkey park establish हो रहा है, शिवमोगा जिले में, गाहों का नाम है न 1957 में, और हर साल थोड़े बहुत cases इसके आते ही रहते हैं, अब ये news इस तरह है कि आप तक आती नहीं है, पहुंचती नहीं है, लेकिन मैं आपको बता दूँ, 2018-19 में, 12 लोग इस virus से मर गए थे, और ये शिवमोगा में, निट्टूर के पास में ही इसका epicenter था, यानि ये जो लिंगन मक्की reservoir के आस-पास का area है, यहीं से ये बिमारी शुरू ही थी, 3.500 लोग इसके कारण affected थे, और 12 लोगों की मृत्य हो गई थी, और ये लगबग हर साल इतने लोगों को affect करता है, अब इस बिमारी के बारे में थोड़ी सी जानकारी ले लो, कया सनूर forest disease, नाम र जलता, ये KFD virus बंदर या फिर चूहों जैसे कुछ mammals में पाया जाता है, mostly बंदरों में होता है, इनकी skin पर जब ये कीडा काटता है, ये ticks होते हैं, जो इनके उपर बैठे रहते हैं, ये ticks बंदरों को काटते हैं, फिर जब ये इनसान को काटते हैं, तो ये virus इनसानों में जाता है, और इसके कारण effect कौन होता है, सबसे जाधा जो जंगल के आसपास रहने वाले लोग हैं, जो जंगलों में जाते हैं, लकडी खटा करने हैं, या forest produce के लिए, या फिर plantation पे काम कर रहे हैं, वो ही सबसे जाधा effect होते हैं, अब इसका human to human transmission अभी तक तो नहीं देखा गया है, लेकिन ये जानवर से इंसान में जरूर आ जाता है, अब क्यूंके KFD वाइरस पिछले साली शिवमोगा में इतने लोगों को effect करके गया है, साड़े 300 cases आये थे, तो वहाँ के लोगों में obviously एक डर है कि ये वाइरस भविश्य में भी आ सकता है, monkey park होगा, तो इतने सारे बंदर एक साथ होंगे, तो definitely इस बिमारी के spread होने का खत्रा रहेगा, पर्यावरन विद भी इस plan का विरोध कर रहे हैं, दो कारण है बड़े, सबसे पहला कि बंदरों को translocate जब किया जाएगा, यानि कहीं और से उन्हें इस नई जगे पर लाया जाएगा, तो उसके क पर food chain, food webs, वो सब impact होंगे, और ecological imbalance किस प्रकार का होगा, यह हमें नहीं मालूम है, और यह study किये बिना हम बंदरों को वहाँ पर कैसे छोड़ सकते हैं, तो state government को पहले proper study करनी चाहिए, कि इसका impact क्या होगा, फिर उसके बाद यह monkey park establish करना चाहिए, एक और कारण है behavioral, monkeys जो हैं वो group में रहते हैं, बंदर generally आपने भी देखा होगा, 40-50 बंदर एक साथी आते हैं, हमारे यहां उनको बंदरों का टोला कहते हैं, तो यह बंदरों के जो group हैं, इनकी proper territory होती है, marked होती है, यह एक दूसरे की territory में नहीं जाते हैं, अगर जाते हैं तो इनकी लड़ाई होती ह तो यह जो monkeys के groups के बीच में clash है, यह एक भी एक behavioral aspect हो सकता है, और यह गलत होगा, हमारे द्वारा किया गया एक behavioral change होगा इनकी species में, अब यह पूरा मामला actually man-animal conflict का है, इंसान और जानवर, एक दूसरे से टकरा रहे हैं, उसके पीछे reasons क्या हैं, I am sure आप सभी को मालूम होग खत्म हो जाता है, loss of wildlife habitat, urbanization बढ़ता जा रहा है, गाउं बढ़ रहे हैं, शहर बढ़ रहे हैं, industrialization बढ़ रहा है, जहाँ पर jungle थे या फिर जहाँ पर grasslands थे, उनके आसपास industry setup करी जा रही है, अब तो trendy यह ही है कि शहरों से दूर industry, सस्ती जमीन खरीब के industry setup करी जाए, तो य यह area mostly forest या फिर grassland के आसपास होते हैं, उसके कारण इनके natural life पर, natural behavior पर असर आता है जानवरों के, फिर हमने कई जगे पानी को divert कर दिया है, नदियों को divert कर दिया है, अब शरावती नदी पर इतना बड़ा dam है, तो जो downstream areas है, definitely वहाँ पर पानी की कमी आईगी, तो जंगल के अंदर भी जो छोटी छोटे तलाब थे, या फिर छोटी नदियां थी, streams थी, वो सूख रही है, जानवरों को पानी पीने के लिए आवादी शेत्रों के आसपास आना पड़ रहा है, और जो भी sugar और protein rich agro produce होता है, जैसे कि अब अगर गन्ना होगाया जाता है, तो बंदरो पानी और खाने की कमी के कारण जंगलों से बाहर निकल कर, जो जंगल के आसपास के गाउं हैं, शहर हैं, वहाँ तक आते हैं, लेकिन दीरे दीरे उनकी आदत बन जाती है, और आदत बनाने में बहुत बड़ा जिम्मेदार ये भी है, कि हमारा जो खाना है, वो थोड़ा सा उनको attractive लगता है, एक कारण और है, हिंदु धर्म में बन्दरों को हनुमान जी का अवतार माना चाता है, और इसलिए कई लोग इन्हें खाने पीने की चीज़ें दे देते हैं, जैसे कि आप कई बार देखेंगे, मंदिरों के आसपास लोग इन्हें खाना खिला देते हैं, आप उनको प्रशाद दे रहे हैं, वो गलत है, वो बंदर की natural diet नहीं है, तो अगर आपको कभी बंदर को कुछ देना भी है, तो उसे कोई natural fruit दीजिए, biscuit या फिर प्रशाद जैसी चीज़ें बंदरों को मत दीजिए, वो उनकी natural diet बिल्कुल भी नहीं है, उसके कारण उनका behavior change होता है, खराब होता है, जगे जगे आप board देखेंगे, सरकार भी यही कहती है कि बंदरों को कुछ भी ना खिला है, wild animals को आप अपनी तरफ से कोई भी खाना ना दे, अब इस समस्या का समाधान क्या है, समाधान monkey park तो definitely नहीं हो सकता, 100% समाधान नहीं हो सकता, क्योंकि आ उन्हें उन्हें conserve करना पड़ेगा, ताकि जो बंदरों की आवादी है वो उन्हीं में रहे, और जो human settlements हैं, शहर हैं, गाओं हैं, उनके आसपास green corridor बनाया जाए, ताकि बंदर अगर आते भी हैं, तो उन green corridor में रुख जाए, उसके आगे उन्हें आने की जरूत ना पड़े इन green corridors के अंदर, जो natural diet है बंदरों की, fruits हैं, उनके पेड हुगाया जा सकते हैं, बन्यान, mango, tamarin, neem, jamun, ऐसे पेड बंदर प्रिफर करते हैं, उन्हें आम या फिर केले जैसे fruits खाना काफी अच्छा लगता है, तो इसके कारण वो खेतों तक नहीं आएंगे, इनी पेडों बंदरों को भगाने के लिए पुरानी techniques है, उनका इस्तमाल भी किया जा सकता है, जैसे कि scarecrows लगाना खेत में, या फिर करनाटक शेतर में कुछ farmers ये करते हैं कि मचली के उपर मिर्ची शड़क के उसे रख देते हैं, उससे भी बंदर नहीं आते, कुछ modern तरीके भी हैं, ज सब कम हो रहे हैं भारत में, यानि कि compare to 100-200 years, अब उनकी आबादी काफी कम हो गई है, तो बंदरों के natural predators काफी कम है, लेकिन बंदर ये देखा जाता है कि आज भी कुत्तों से काफी डरते हैं, तो dogs barking या tiger roar का जो sound है, उससे वो भाग सकते हैं, finally एक तरीका ये भी है, culling and sterilization culling का मतलब है कि बंदरों को पकड़ कर उन्हें मार देना और sterilization का मतलब है कि उन्हें sterile कर देना ताकि वो reproduce ना कर सकें, अब ये करना चाहिए या नहीं, ये एक अपने आप में wider debate है, कि किसी जानवर को पकड़ कर हम उसे मार दें या उससे sterilize कर दें, इस debate में मैं अभी न अग्वाड़ आड़ दे, आड़ डीष, डीष, प्रांटर राड़ दे, आड़ दे, आड़ दे, ग डीवाड़क है, इस घुची में अबाड़ दे और दे, डीशन कंट्र नमार्वाड़ येरी, लो तरह लेग्वाड़, जाना इसबड़ का मैं इस ये आड़ प्राड़,